जब आपका पैसा होगा तो आपकी डिपेंडेंसी नहीं होगी किसी भी मुल्क के ऊपर। icc गवर्न जो होती है वो पैसों के थ्रू होती है। आठ आठ नौ नौ बिलियन डॉलर के कॉन्ट्रैक्ट हैं, पैसा कहाँ से आता है? हिंदुस्तान से। आप पर मार सकते हैं उनके सामने।
जय हिंद दोस्तों, Modi Days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आपको पता होगा कि न्यूजीलैंड की cricket टीम pakistan आई थी, पर वो pakistan से चली गई पाकिस्तानी cricket टीम से खेले बिना। और उन्होंने इसीलिए किया क्योंकि न्यूजीलैंड के मुताबिक उन्हें pakistan में सिक्योरिटी रिस्क था। तो उसके बाद अब england ने भी फैसला किया है कि वो अब pakistan नहीं आएंगे पाकिस्तानी cricket टीम से खेलने के लिए। तो उसके बाद pak media रो रहा है और पाकिस्तानी पूर्व क्रिकेटर shoaib akhtar कह रहे कि न्यूजीलैंड और england ये सब इसीलिए करते हैं क्योंकि pakistan के पास पैसा नहीं है और उन्हें पता है कि pakistan england या न्यूजीलैंड के खिलाफ कुछ कर नहीं सकती और भारत icc को फंड करता है। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार ना करके ये वीडियो देखते हैं।
शोएब साहब, बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। फरमाइएगा कि आपको ताज्जुब हुआ इस फैसले से, right after New Zealand England team ने भी आने से इनकार कर दिया है।
नहीं, बिल्कुल नहीं हुआ। मैं it was writing on the wall ना, it was written on the wall कि उन्होंने नहीं आना। ये मिले हुए सारे आपस में तो, लेकिन यार बड़ी अफसोस की बात है जब हमें हमें जरूरत पड़ी है।
मगर मगर शोएब, सरबरा न्यूजीलैंड cricket बोर्ड जो है डेविड वाइट, उन्होंने तो बारहा दो टोक कहा कि जिस किस्म की एडवाइस हमें दी गई थी उसके बाद रुकना नामुमकिन था। खतरात की तफसीलात ना ही वो कहते हैं कि अवामी सतह पर हम शेयर करेंगे, ना ही पर्सनली की जाएंगी। बस इतना उन्होंने कहा कि कह सकता हूं कि टीम को एक बड़ा मखसूस, स्पेसिफिक और काबिल यकीन खतरा था। Is that not enough for us?
दो तीन हफ्ते पहले तो कोई थ्रेट नहीं है जी, ना अमेरिकन फौजियों को है ना किसी और को है। इनकी कोई लॉजिक समझ नहीं आई, कोई रीजनिंग समझ नहीं आई। ये कोई पर्चा पकड़ाएंगे हमें हफ्ते के बाद, दस दिन बाद कि किस किस्म की थ्रेट थी इनके पास। बट सो फार इन्होंने हमें कुछ नहीं बताया और बड़ा डिसअपॉइंटिंग था। इसलिए मैं देखें, इमेज ऑफ pakistan के लिए बड़ा डैमेजिंग था। हमें बीच चौराहे में आके इन्होंने मारा है आके, और जहाँ पे हम बड़ा ठीक ठाक किस्म का जलील हो गए हैं। और इसकी जितनी भी हमारी एफर्ट थी पंद्रह बीस साल की एफर्ट, वो उन्होंने एक मिनट में इतना नुकसान श्रीलंका के tour से नहीं हुआ जब अटैक हुआ था श्रीलंका के, जितना इसकी वजह से हो गया हमें नुकसान।
2009 में।
और जो हमारी सारी मेहनत थी, किया धरा, वो हमें मुंह पे तफा मार के चले गए। अब इसकी समझ कुछ नहीं आई हमें, क्या उन्होंने किया, क्यों किया। बट बात यह है कि अब अगर आपने रिवेंज ही लेनी है तो वर्ल्ड कप का मैच आ रहा है मेरे ख्याल छब्बीस को इनके साथ, तो मेरे ख्याल में उनको उधर फैंटी फूंटी लगाएं वर्ल्ड कप के दिनों में और अपना बदला उतारें, यही हो सकता है।
इंशाअल्लाह। मगर शोएब, पीसीबी की साख और कोशिशों को बड़ा नुकसान पहुंचा है एंड पीसीबी को धचका लगा है। न्यूजीलैंड cricket बोर्ड ने क्रेडिबिलिटी को मुतासर कर दिया है कहा जा रहा है, एंड then England जो अभी खबर आई है। सो ये इंफॉर्मेशन हमारी एजेंसीज के साथ शेयर होंगी, ये कहा गया कि करिए बल्कि कि हम देखें कितनी ये रियल हैं और उसको मिटिगेट हम कर सकें। पीसीबी का ये कहना था कि हमें नहीं कॉन्फिडेंस में लिया गया, ये यक तरफा फैसला था। icc इजलास से पहले अब लॉबिंग करने की बात की जा रही थी, अभी भी बाअसर खिलाड़ियों से राब्ता किया जा रहा है। क्या ये सारे इकदाम आधे इनफ, क्या ये काफी होंगे अब?
देखिए, पहली बात तो ये मेहर, पहले अपना घर स्ट्रांग करना पड़ेगा आपको। आपको अपने मैं अब आपको इसको बात की थोड़ी सी बुनियाद बता देता हूँ आपकी। जब आपका घर तगड़ा होगा, जब आपकी फर्स्ट क्लास तगड़ी होगी, जब आपके बच्चों के पास पैसा होगा, जब PCB as a PCB run नहीं होगा, कॉर्पोरेशन रन होगी, जब आपका पैसा होगा, आपके पास सौ बिलियन आपके अकाउंट में पड़ा होगा, तो आपकी डिपेंडेंसी नहीं होगी किसी भी मुल्क के ऊपर, ना हिंदुस्तान के ऊपर, ना icc के ऊपर। भाड़ में जाएंगे अगर नहीं खेलते हमारे साथ सीरीज इंडिया वाले, अगर नहीं खेलते हमारे साथ न्यूजीलैंड सीरीज नहीं खेलते। अगर मैं यहाँ पे चेयरमैन होता तो मैं सीधी स्टेटमेंट देता कि मैं आज के बाद न्यूजीलैंड के साथ इंटरनेशनल सीरीज नहीं खेल रहा, लेकिन उसके लिए मेरे घर में पैसे होने चाहिए जो हमारे पास नहीं है।
You'll have to do that for England as well.
पूरी दुनिया में नंबर वन आईएसआई की एजेंसी है जो इंटेलिजेंस प्रोवाइड करती है, दुनिया मानती है। आपने उनकी बात को भी रद्द किया, फिर प्राइम मिनिस्टर की बात को रद्द कर दिया। तो मुझे तो ये समझ नहीं आई कि आपने इतना बुरा सलूक हमारे साथ किया क्यों। और दूसरी बात यह है कि जब आपने, जब हम आपके घर जा रहे हैं क्राइस्ट चर्च में, वहां पे तो ओपन थ्रेट है। आज आज हमें हमारी इमेज की जरूरत है। हमारे cricket का मसला नहीं है ये, ये हमारे मुल्क की इमेज का मसला था, हमारे एजेंसी की इमेज का मसला था। लोगों का जो नैरेटिव बिल्ड हो रहा है pakistan के खिलाफ, उस नैरेटिव में आपने हम मदद क्यों की दुनिया की? पब्लिकली अपोलोजाइज करें, आपने जो मैसअप किया, अगर आपको खतरा था तो बताएं हमारी एजेंसी को,
वजीर दाखिला का ये कहना है शेख रशीद साहब का कि अचानक मुलतवी होने से pakistan को अरबों रुपए का नुकसान हुआ है, इसलिए pakistan कानूनी चाराजोई कर सकता है। Do you think we should pursue that?
कोई फायदा नहीं होगा। मैं आपको भी बता देता हूँ, मैं ये गेम बाईस साल से खेल रहा हूँ, मुझे चौदह साल मैंने प्रोफेशनल cricket खेली है, बाईस साल से मैं icc को जानता हूँ।
Hmm
ICC does not run or govern as per your wishes. ICC govern जो होती है वो पैसों के थ्रू होती है। आठ आठ नौ नौ बिलियन डॉलर के कॉन्ट्रैक्ट हैं, पैसा कहाँ से आता है? हिंदुस्तान से। आप पर मार सकते हैं उनके सामने? नहीं मार सकते आप।
boils down to money and power ना।
आप कोई तड़ी लगा सकते हैं? आप नहीं लगा सकते।
हम्म
फॉर that matter आप ये भी एहतजाज नहीं कर सकोगे यार कि न्यूजीलैंड, अब वो कहते नहीं हमें icc में बात करनी, क्या बात करेंगे आप?
हम्म
वो कहें जी स्टेट मैटर था, वो कहें टेररिस्ट अटैक की थ्रेट थी, तो आपके पास तो जवाब भी नहीं होगा।
आगे का पूरा स्केड्यूल अब आ, मुझे लगता है कि इसी तरह डोमिनो इफेक्ट की तरह एवरीबॉडी will cancel now.
देखिए मेहर है तो सारे बीच में से एक ही है ना। जो सिक्योरिटी कंपनी इनकी जो इनको एडवाइस करती है, वो england को भी करती है।
हम्म।
और अमेरिका, अमेरिका के थ्रू ये तीनों का पैक्ट है, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, england के सारे कंपनी के साथ पैक्ट है इनका। इस वक्त इतना अशद ज़रूरत है हमें england का उतर जाना यहाँ पे pakistan पे कि आपकी सोच होगी। मैं मैं इस वक्त मिन्नत तरला कर लेता मैं बोरिस जॉनसन का और पूरी अपनी मशीनरी लगाता कि इस वक्त pakistan में टीम आए।
अब तो क्या कर सकते हैं सर? हम्म। शोएब साहब बहुत बहुत शुक्रिया।
चलिए दोस्तों इस वीडियो पे बात करते हैं। तो pakistan हर चीज़ को साजिश बोल देता है बिना किसी सबूत के। और shoaib akhtar ने जो कहा कि ये सब मिले हुए हैं, इसका कोई सबूत है shoaib akhtar के पास? तो pakistan हर चीज़ को कहता है साजिश है। और न्यूजीलैंड जो चला गया था सिक्योरिटी रिस्क के बाद, उसके बाद कौन सी टीम pakistan आती? तो pakistan को इसमें साजिश ढूंढनी नहीं चाहिए। ये लॉजिकल था कि न्यूजीलैंड जैसे चला गया, मतलब कि उनके पास कोई खबर थी जिसके बारे में उन्होंने pakistan नहीं बताया, पर उन्होंने वो england के साथ शेयर की, जिसके बाद england ने फैसला लिया। तो pakistan में सिक्योरिटी रिस्क तो ज़रूर है। pakistani media और shoaib akhtar ये दिखाना चाहते कि pakistan सेफ है और pakistan में कोई भी सिक्योरिटी रिस्क नहीं है, जो गलत है। टीटीपी खुलेआम पाकिस्तानी फॉरेन मिनिस्टर और पाकिस्तानी प्रेसिडेंट को धमकी देती है और टीटीपी कहती है कि हम pakistan को आज़ाद कराएंगे पाकिस्तानी सरकार से। और टीटीपी वैसे भी pakistan में हमले कर रही है। shoaib akhtar को बोलना चाहिए कि टीटीपी ने कितने हमले किए हैं इसी महीने। उसके बाद shoaib akhtar को खुद बोलना चाहिए कि pakistan सेफ है या नहीं। तो pakistan जो हर चीज़ में साजिश ढूंढता है ये गलत है। न्यूजीलैंड जैसे pakistan से गया उसके बाद england को pakistan आना था नहीं, तो england का ना आना लॉजिकली था। और shoaib akhtar जो कह रहा है कि अमेरिकी फौजी तो अफगानिस्तान से pakistan आ गए, उन्हें कोई सिक्योरिटी रिस्क नहीं था, तो अभी pakistan अफगानिस्तान से सेफ है। पर अगर आप अपनी तुलना सिक्योरिटी के तौर पे अफगानिस्तान के साथ कर रहे हैं तो आपको पता होगा कि pakistan कितने नीचे है सुरक्षा के तौर पे। तो pakistan अगर अफगानिस्तान से तुलना करे तो pakistan सेफ है, पर pakistan अगर अपनी तुलना किसी और नॉर्मल देश के साथ करे तो pakistan सुरक्षित नहीं है। तो shoaib akhtar जो कह रहा है कि अफगानिस्तान से तो बहुत सारे लोग बिना किसी परेशानी के pakistan आ गए, तो अगर आपको चूज़ करना पड़े कि आप कहाँ रहेंगे, अफगानिस्तान में जहाँ तालिबान का कब्जा है या pakistan में जहाँ तालिबान हमले कर रही है, तो आप pakistan को ही चूज़ करेंगे। तो इसका कोई लॉजिक नहीं बनता कि अमेरिकी सेना अफगानिस्तान से pakistan में ज़्यादा सेफ है तो क्रिकेटर को भी pakistan आना चाहिए कि pakistan सेफ है। तो shoaib akhtar अगर ऐसे आर्गुमेंट देगा तो icc दो सेकंड में इस केस को फेंक देगी।
और shoaib akhtar जो कह रहा है कि कोई भी सिक्योरिटी रिस्क नहीं था और न्यूजीलैंड ने मन बना लिया था कि pakistan से नहीं खेलना है और फिर कोई पर्चा पकड़ा देंगे कि ये रिस्क था, तो अगर न्यूजीलैंड को ऐसा ही करना था तो pakistan क्यों आते? वो क्या एंटाई pakistan है? न्यूजीलैंड कब से एंटाई pakistan हो गया? pakistan हर देश को कहता है कि वो pakistan के खिलाफ है। न्यूजीलैंड का इतिहास नहीं है ऐसा करने का। न्यूजीलैंड के पास ज़रूर कोई सिक्योरिटी रिस्क होगा जो pakistan से न्यूजीलैंड ने शेयर नहीं की पर england से की, और england ने इसीलिए फैसला लिया। तो pakistan को हर चीज़ में साजिश नहीं ढूंढनी चाहिए। तो shoaib akhtar ने जो कहा कि न्यूजीलैंड को पब्लिकली माफ़ी मांगनी चाहिए, तो माफ़ी किस लिए मांगनी चाहिए? न्यूजीलैंड ने अपने लोगों की जान बचाई, ये न्यूजीलैंड का काम है, तो इसके लिए कौन सा देश माफ़ी मांगेगा? और shoaib akhtar ने सही कहा कि icc कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि न्यूजीलैंड तो कहेगा कि हमें सिक्योरिटी रिस्क था, तब pakistan क्या कहेगा? pakistan के पास कोई जवाब नहीं होगा, pakistan वहाँ पे बेइज्जत होगा, तो icc में ले जाके pakistan अपनी बेइज्जती करवाएगा। और shoaib akhtar ने जो चर्च हमले की बात की न्यूजीलैंड में, तो ये हमला न्यूजीलैंड में रोज़ाना नहीं होते, ये कई सालों में एक बार होते हैं। तो इसकी तुलना pakistan से करना जहाँ पे रोज़ हमले होते हैं, ये गलत है। और shoaib akhtar को ऐसी घटिया बातें नहीं करनी चाहिए, चर्च हमले को इस्तेमाल करके न्यूजीलैंड को छोटा दिखाने की कोशिश करना। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि shoaib akhtar ने ये बात सही कही कि जब तक पीसीबी के पास पैसा नहीं होगा तब तक दुनिया पीसीबी की इज्जत नहीं करेगी और pakistan में खेलने नहीं आएगी। तो pakistan को अपने cricket पे फोकस करना चाहिए और लोकली पैसे कमाना चाहिए। पर मुझे नहीं लगता कि pakistan लोकली इतने पैसे कमा पाएगा कि वो न्यूजीलैंड या ऑस्ट्रेलिया के सामने खड़ा हो पाएगा। तो देखते हैं क्या होता है फ्यूचर में। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.